Hey guys all tech update channel पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा गाइस मोटो के फैन हो आप सब, तो आप सबको बता दूं कि मोटो की तरफ से गुड न्यूज है। मोटो अपना एक नया फोन इंडिया में लॉन्च कर रहा है जिसका नाम है Moto Edge 50 Pro 5G। और गाइज ये एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन है। वैसे ही मोटो जब अपना बजट सेगमेंट का स्मार्टफोन लॉन्च करता है तो भाई प्राइस सेगमेंट में देखा जाए तो स्पेसिफिकेशन बहुत ही ज़बरदस्त रहते हैं। तो जब सोचो फ्लैगशिप लॉन्च करेगा तो उसके स्पेसिफिकेशन क्या होंगे। तो गाइज आज की वीडियो में मैं आपको Moto Edge 50 Pro 5G के स्पेसिफिकेशन, प्राइस और लॉन्च डेट एकदम ही कंफर्म करूंगा कि ये फोन कितना ज़बरदस्त है। तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Moto Edge 50 Pro 5G के स्पेसिफिकेशन की। तो गाइस यहाँ पे आप देखो इसका लुक डिजाइन बहुत ही औसम है। गाइस अगर फ्रंट पे देखें तो गाइस आपको कर्व टाइप का डिस्प्ले देखने को मिलेगा जिसमें पंच होल कैमरा आपको सामने लगा हुआ है। तो भाई कर्व डिस्प्ले है, पंच होल कैमरे के साथ ये फोन देखने को मिल जाएगा। बैक में आपको बॉक्सी टाइप का डिजाइन है जिसपे आपको ट्रिपल ईयर कैमरे का सेटअप देखने को मिलेगा। प्लेन डिजाइन है और बहुत ही डिसेंट कलर के साथ ये फोन जो है आएगा। अब बात करते हैं गाइस इसके डिस्प्ले क्वालिटी की। तो गाइस आप सबको बता दूं कि 6.7 इंच की एक बिगर डिस्प्ले देखने को मिलेगी, full H D plus AMOLED display के साथ आएगी और इसमें जो है 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। तो भाई डिस्प्ले में ये फ़ोन बहुत ज़्यादा स्मूथ चलेगा। अगर आप स्मूथनेस के टाइप अगर कोई फ़ोन लेना चाहते हो तो आप Moto Edge 50 Pro 5G को देख सकते हो। गाइज यही नहीं, अगर बात करते हैं इसके कैमरे क्वालिटी की तो guys Moto Edge 50 Pro 5G में आपको बैक में जैसे ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल रहा है तो उसमें जो है 50 मेगापिक्सल आपको मेन रियर कैमरा देखने को मिलेगा, ओ I S sensor के साथ आएगा। दूसरा जो कैमरा है वो भी 50 मेगापिक्सल देखने को मिलेगा जो कि अल्ट्रा वाइड एंगल के साथ आएगा। और जो तीसरा कैमरा है वो आपको 32 मेगापिक्सल देखने को मिलेगा जो कि टेलीफोटो के साथ आएगा। तो भाई ये ट्रिपल रियर कैमरा बहुत ही ज़बरदस्त रहने वाला है, इसमें आपकी इमेज की क्वालिटी बहुत इंप्रूव होकर के इस फोन में आएगी। तो फ्लैगशिप फोन है तो भाई कैमरे पे तो कंपनी ध्यान देगी देगी। फ्रंट कैमरे की बात कर लेते हैं तो गाइज आप सबको बता दूं कि 32 मेगापिक्सल कैमरा जो है आपको इस फोन में देखने को मिलेगा। तो भाई ओवरऑल कैमरा क्वालिटी इस फोन में ज़बरदस्त रहने वाली है। अगर आप 30, 35, 40 हज़ार रुपये का एक डीएसएलआर लेना चाहते हो तो भाई मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि आप मोटो एज 50 प्रो पे जाओ, बहुत ही शानदार स्मार्टफोन है कैमरे पर पे। अब आते हैं गाइस प्रोसेसर की बात कर लेते हैं। तो जैसा कि आप सबको पता है परफॉर्मेंस तो मोटो अपने बजट सेगमेंट में भी देती है, तो भाई फ्लैगशिप में कैसे नहीं देगी। तो भाई गेमिंग पर्पस के लिए ये फ़ोन बहुत ही शानदार हो सकता है क्योंकि इस पे स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 का प्रोसेसर दिया हुआ है, एक हैवी प्रोसेसर है। अगर गेमिंग में अगर देखा जाए तो ये ये प्रोसेसर जो है बहुत ही तगड़ा प्रोसेसर होता है। इतना ही नहीं, साथ में जो है आपको इसमें जो है गेमिंग का जो जीपीयू लगा होता है वो आपको एड्रेनो 660 का देखने को मिलेगा। तो भाई आप हाई रिजोल्यूशन के गेम बहुत आसान तरीके से इसमें रन करा सकते हो, लैगिंग की प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। मल्टीटास्किंग वगैरह भी कर सकते हो Overall performance wise loaded smartphone है। अब गाइज आपको मैं बता दूं कि इसका जो वेरिएंट है वो आपको दो वेरिएंट देखने को मिल सकता है, पहला बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी और दूसरा बारह पाँच सौ बारह जी बी। ये दो वेरिएंट आपको जो है इस फोन में देखने को मिल सकते हैं। गाइज आते हैं इसके बैटरी बैकअप पे, तो आप सबको मैं बता दूं कि इस फोन में जो है 4500 एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी, जिसको चार्ज करने के लिए इसमें आपको 120 वाट का एक फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा। तो भाई 15 से 20 मिनट में ये फोन जो है फुल चार्ज हो जाएगा। इतना ही नहीं, इसमें वायरलेस सपोर्ट भी है, आपको जो है इसमें वायरलेस चार्जिंग का जो सपोर्ट होगा वो 50 वाट का देखने को मिलेगा। तो भाई ओवरऑल बैटरी बैकअप में भी ये फ़ोन बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि ये phone in display fingerprint lock के साथ होगा, यू एफ एस 3.1 इसमें आएगा, मेमोरी कार्ड आप इसमें नहीं लगा सकते हैं। अब आते हैं गाइस मेन पॉइंट पे कि क्या इसकी प्राइस रहने वाली है और क्या इसकी लॉन्चिंग डेट रहने वाली है। सबसे पहले बात करते हैं प्राइस की। तो गाइस दो वेरिएंट है इस फोन में, एक बारह दो सौ छप्पन और एक बारह पाँच सौ बारह। तो गाइस अगर बारह दो सौ छप्पन की प्राइस देखें तो वो आपको थर्टी फाइव थाउजेंड से लेकर के फोर्टी थाउजेंड के बीच में देखने को मिलेगी। वहीं अगर आप बारह पाँच सौ बारह जी बी वाला वेरिएंट लेना चाहते हो तो वो आपको जो है चालीस हज़ार से लेकर पैंतालीस हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा। तो गाइस ये दो वेरिएंट के साथ ये फ़ोन लॉन्च होगा इंडिया में। अब आपको बता देते हैं इसकी लॉन्चिंग डेट कि ये इंडिया में कब लॉन्च हो रहा है। तो भाई बहुत सारे ट्वीट्स भी निकल करके आ गई हैं। लीक्स एंड रूमर के अकॉर्डिंग आपको मैं बता दूं 99% कंफर्म है कि ये फ़ोन 3 अप्रैल को इंडिया में लॉन्च होगा। तो भाई 3 अप्रैल की तैयारी कर लीजिए। पैंतीस हज़ार रुपये के रेंज में एक बेस्ट स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च हो रहा है जिसका नाम है Moto Edge 50 Pro 5G। अगर इसी तरीके की अपडेट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you so much.